मार्केट में Vegetable Grafting विशेषकर टमाटर, बैंगन और कैप्सिकम के लिए जो Grafting Clips अवेलेबल होते हैं वे दो तरह के मटेरियल से बने होते हैं। एक जो कैटेगरी है वह पूरी तरह से प्योर सिलिकॉन मटेरियल से बना होता है और जो दूसरा क्लिप होता है उसमें प्योर सिलिकॉन मटेरियल नहीं होता है। जो सिलिकॉन मटेरियल वाले होते हैं प्योर, उनका साइज मार्केट में जो अवेलेबल है 1.5 एम एम से लेकर के अधिक 1.9 एम एम का क्लिप रहता है। जैसे यहाँ बाईं ओर देखें, ये वाला जो क्लिप है प्योर सिलिकॉन मटेरियल है और इसका जो साइज है 1.5 एम एम का है और ये जो थोड़ा नीला दिखाई दे रहा है इसका साइज 1.9 एम एम है। जब हम इसे हाथ से ही पकड़ के प्रेस करते हैं तभी हमें क्वालिटी जो है पता चलता है। और ये जो दाहिनी ओर है ये ऑनलाइन जो अवेलेबल है 2.5 एम एम का क्लिप, ये प्योर सिलिकॉन मटेरियल नहीं होता है, इसमें जो प्लास्टिक मटेरियल होता है उसका भी यूज रहता है। तो अधिकतर हमें जो ऑनलाइन में Vegetable Grafting के लिए क्लिप उपलब्ध हो पाता है वह 2.5 एम एम दिखाता है, ये वाला, जो कि काफ़ी जो है लो क्वालिटी का होता है इस सिलिकॉन ट्यूब के मुकाबले। ये वाला जो ट्यूब है इधर 1.5 एम एम से 1.9 एम एम, इसे 4 बार यूज किया जा चुका है और ये जो है एक बार भी यूज नहीं किया गया है। ये ऑनलाइन जो है मंगाया गया था, जो मेरे पास ट्रेनिंग में आए थे उनके द्वारा। तो यहाँ पर मैं जब इसे प्रेस कर रहा हूँ, ये 4 बार यूज हो चुका है ग्राफ्टिंग में, 1.9 और 1.5 एम एम ये, और जब इसे प्रेस कर रहा हूँ तो काफ़ी अंतर पता चल रहा है। ये जो हमारा 1.9 एम एम है इतना कड़ा होता है, जितना बार भी यूज करें इतना कड़ा होता है कि आसानी से जो दबाव चाहिए रहता है हमें अपने ग्राफ्टेज यूनिट को पकड़ने के लिए वह मिल जाता है इसमें 1.5 और 1.9 एम एम में, जबकि ये वाला जो है काफ़ी ढीला है और इसमें हमें स्टिक का भी यूज करना पड़ेगा, जैसे कि हम इसे अभी यूज भी करके देखेंगे।
जैसे कि ये देख सकते हैं, ये जो क्लिप है 1.5 mm का है और इसे कट करने के बाद जोड़ चुका हूँ। यहाँ पर आपको जो है कट दिखेगा, हल्का सा तिरछा कट। ये आसानी से एकदम मजबूत पकड़ बना रहा है ये वाला जो ओरिजिनल सिलिकॉन ट्यूब है। इसी तरह से इससे बड़े वाले पौधे में 1.9 mm ओरिजिनल सिलिकॉन ट्यूब और फिर वो जो प्लास्टिक मटेरियल वाला है 2.5 mm का क्लिप, उसे यूज करके देखेंगे। और ये वाला जो क्लिप है यह है 1.9 mm का ओरिजिनल सिलिकॉन ट्यूब। यहाँ पर ये फाइन जो है तिरछा कट लगा है यहाँ से, तो ये पूरी तरह से अपना पकड़ बनाता है। ये बड़ा वाला अपना ग्राफ्टेज यूनिट है जिसका डायमीटर ज़्यादा है। अब फिर इसे करके देखते हैं 2.5 mm में कि वो किस तरह से होल्ड करता है। जैसे ये इसको जो है यहाँ पे इस तरह से मजबूती से पकड़ के रखता है। अब उसमें करके देखते हैं हम 2.5 mm, ये थोड़ा सा यहाँ निकल रहा है ज़्यादा वो करने पर, लेकिन अभी भी क्योंकि हमें तो इस तरह करना रहता नहीं है, ये पकड़ जो है इसका मजबूत है, वो दिखाने के लिए इस तरह से मैं इसको हिला के दिखा रहा था। अभी देखते हैं 2.5 mm में। अब ये जो क्लिप है ये 2.5 mm में सेट किया गया है। अब इसे हल्का से हिलाएंगे, ज़्यादा नहीं, ये इस तरह से हो जा रहा है। इसमें पकड़ बनता ही नहीं है ज़्यादा, क्योंकि ये काफ़ी लो क्वालिटी का है और जो है इतना मजबूत पकड़ बनाता नहीं है। इसे फिर एक बार सेट करते हैं और फिर से देखते हैं। ये फिर से अपने स्थान पर लग गया है। अब इसे थोड़ा सा बस सेक करेंगे, ये आसानी से अपने जगह से हिल रहा है ये। तो इतना जो है ये मजबूती से पकड़ता नहीं है और हमें आ, इसे जो है स्टिक लगाना पड़ता है। अब ये फिर से सेट हो गया है 1.9 mm के ओरिजिनल सिलिकॉन ट्यूब में। अब इसे देखते हैं सेक करके, ये इसे मैं ज़्यादा ही जोर लगा के हिला रहा हूँ, पर भी ये अपने जगह से इतनी आसानी से जो है निकल नहीं रहा है। यहाँ तक कि अभी तक जो है अपनी जगह से हिला भी नहीं है। तो काफ़ी अच्छा इसका क्वालिटी होता है ओरिजिनल सिलिकॉन ट्यूब का। और ये वाला जो ट्यूब है जो ऑनलाइन मिल जाता है 2.5 mm का, इसमें उतना क्वालिटी होता नहीं है। और अधिकतर जो है विशेषकर जो मिर्ची का ग्राफ्टिंग है उसमें हमें one point nine, one point five mm से ज़्यादा साइज़ का क्लिप चाहिए नहीं रहता है। और बैंगन की ग्राफ्टिंग में वन पॉइंट फाइव एम ही क्लिप चाहिए। कुछ क्लिप दस percent one point seven M M का रख सकते हैं। जो टमाटर की ग्राफ्टिंग है उसमें हम अधिकतर वन पॉइंट फाइव एम एम का ही क्लिप लेते हैं और उसमें भी दस से बीस percent one point seven M M का क्लिप रख सकते हैं। ये जो क्लिप है टू पॉइंट फाइव एम एम, इसका ज़रूरत हमें नहीं पड़ने वाला, क्योंकि अगर हम इस वाले ग्राफ्टिंग ट्यूब क्लिप को लेते हैं तो इसके लिए हमें ज़्यादा डायमीटर का इस तरह से ये पौधा चाहिए, जो कि अचीव करने के लिए और अधिक दिन लग जाएगा तैयारी के लिए। जबकि छोटा साइज वाला जो क्लिप होता है वो हमें फोर्टी फाइव डेज पे ग्राफ्टिंग करना रहता है। तो और फिर ये जो क्लिप है ढाई एम एम का, इसमें इधर से पिन भी सेट करना पड़ेगा, जिसमें जबकि इस वाले में वन पॉइंट फाइव एम में क्लिप सेट नहीं करना पड़ता है। तो जब भी हम क्लिप लेते हैं कहीं से भी, ऑनलाइन या कहीं से भी, तो ओरिजिनल सिलिकॉन ट्यूब ही लेना चाहिए, क्योंकि ग्राफ्टिंग के लिए वही सबसे बेस्ट है। और ये जो ढाई एम एम का क्लिप है जो कि ऑनलाइन आसानी से मिलता है, इसको लेने से अवॉइड करना चाहिए। इसमें क्वालिटी जो है उतना अच्छा नहीं रहता है, ये सही से होल्ड भी नहीं कर पाता है। तो ये है ओरिजिनल सिलिकॉन ट्यूब और ये है प्लास्टिक मटेरियल से बना हुआ ग्राफ्टिंग ट्यूब।